इस वीडियो में मैंने सीक्वेंस series चैप्टर है ना, उसकी लास्ट एक्सरसाइज है Miscellaneous exercise. उसके क्वेश्चंस है ना टोटल 32 हैं, लेकिन 1 से लेके और 16 क्वेश्चन के solution प्रोवाइड करें। अच्छी एक्सरसाइज है, मैक्सिमम जो पेपर बनता है वो इसी एक्सरसाइज में से क्वेश्चन आंसर आते हैं। देखिए सबसे पहले मैं Miscellaneous exercise में बता दूँ शुरू करने से पहले ना कि ये आपको रिकैप करा देता हूं कि क्या-क्या आना चाहिए। आपको पता है भाई एनथ टर्म का फार्मूला एपी में जो होता है ना वो होता है ए प्लस में एन माइनस वन डी, लेकिन सेम चीज अगर जीपी में आती है तो वो A R N minus one. ये रिकैप कर रहा हूं। और सम ऑफ एन टर्म्स का फार्मूला एपी में होता है N by two, two A plus में एन माइनस वन डी। और यही चीज अगर मैं जीपी में बात करूं तो A R minus one, R N minus one और नीचे डिनोमिनेटर में आर माइनस वन। डन। कंपैरिजन करके इसलिए पढ़ा रहा हूं कि आपको याद रहे। ये नई चीज है। देखिए अगर आपको तीन टर्म्स एपी में निकालने के लिए कहें तो और आपको ये तीन माननी है, सपोज करनी है। कई बच्चे कहते हैं सर ये क्यों नहीं मान लेते A, A plus D, A plus two D. देखिए ये इसलिए नहीं मानते कि इसमें दोनों वेरिएबल रहते हैं, यहां पे एडिशन करने पर एक वेरिएबल डिलीट हो जाता है, एलिमिनेट हो जाता है। सिमिलरली आपको थ्री टर्म्स जीपी में कोई अगर क्वेश्चन आते तो तीन टर्म्स को ए मानना है, ए अपॉन आर, ए और ए आर। लेकिन कई क्वेश्चन है ना फाइव टर्म्स के आते हैं, तो अगर कोई आपको फाइव टर्म्स एपी में कहे तो वो हो जाएगी A minus two D, A minus D, A, A plus D और A plus two D. Same देखिए अगर ऐड करोगे ना तो आप देखो ये तो कैंसिल हो जाएंगी, इसलिए इस तरह से लिया जाता है। यहां पे प्रोडक्ट करोगे ना तो ये पहली टर्म और इसका आर स्क्वायर दोनों कैंसिल होगा, इसलिए जीपी में अगर फाइव टर्म्स लेने के लिए कहता है तो ये फाइव टर्म्स इस तरह से आप लेके क्वेश्चन को सोल्व करोगे। डन। अगर आपको ये थोड़ा सा रिकैप आ गया है तो can we start Miscellaneous exercise. चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, कहता है भाई शो कर, पहले तो टू प्रूव लिख लेते हैं, हमें ना आइडिया लग जाएगा कि भाई करना क्या है। कहता है टू प्रूव कि sum of m plus nth और एम माइनस एन, ये कह रहा है भाई ए एम प्लस में एन, ये वाली टर्म और A M minus N term है ना is equal to twice of, कहता है ये बराबर है टू टाइम्स ए एम। ये प्रूव करना है। तो मैं एक काम करता हूं, लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूं। आप एग्री कर रहे हो कि भाई जो जनरल टर्म होती है ना एपी में, उसका फार्मूला क्या होता है, उसका फार्मूला होता है ए प्लस में एन माइनस वन डी ना, तो यहाँ पे m plus n minus D हो गया, ठीक है।
इसका भी अगर मैं करूँगा, लिखूँगा तो a प्लस में m माइनस एन और माइनस वन और d कॉमन डिफरेंस, ये मेरा लेफ्ट हैंड साइड आया, राइट। अब देखिए आप एग्री करोगे, कॉमन लेके आपको सोल्व करना बताता हूँ। भैया ए और ए तो ऐड हो गया, बिल्कुल ठीक है, टू ए आ गया। इस ब्रैकेट में मैं d अगर कॉमन ले लेता हूँ, d मैं बाहर ले लेता हूँ, तो ये वाला ब्रैकेट एज इट इज आ गया, ठीक है। ये वाला भी इसके बाद मैं लिखूँगा, लेकिन जब भी मैं लिख रहा हूँ ना तो आपने नोट किया कुछ कैंसिल हो रहा है। क्या, क्या कैंसिल हो रहा है वो आपको बताता हूँ। ये प्लस का है, ये माइनस का है, m और m टू एम है, तो ये क्वेश्चन बन जाएगा टू ए, और ब्रैकेट में देखो m m टू एम हो गया, बिल्कुल ठीक है, और माइनस वन और माइनस टू माइनस टू हो गया, और ये d आ गया। अब इस पूरे में से अगर आप देखो टू कॉमन ले लेता हूं तो अंदर बचा a प्लस में m माइनस में वन डी। अगर आप याद करो तो ये तो भैया जो अंदर वाला जो ब्रैकेट है ये तो देखा जाए तो ए एम ही तो है, उसकी जनरल टर्म है, और टू इसके आगे आ गया। आप राइट हैंड साइड में देखना, हमें यही तो प्रूव करने के लिए कहा गया था। सीधा लिख देता हूं आर एच एस और यहां पे आ जाएगा हेंस प्रूव्ड। बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे करते हैं बात, वो भी काफी इजी क्वेश्चन है। देखिए सेकंड क्वेश्चन में कहता है sum of three number in AP दे रखा है, देयर प्रोडक्ट। अच्छा सम दे रखा है ना, आपको थोड़ी देर पहले तो बताया था मैंने, थ्री नंबर्स अगर आपको एपी में लिखना है ना तो let three numbers in AP, वो क्या थे अगर आपको नोट करो तो ए माइनस डी थे, ए और ए प्लस डी। सर ये ऐसा क्यों लिया, क्योंकि ये कह रहा है कि जो सम है ना वो 24 है। जब मैं इनको ऐड करूँगा, आप लिख दीजिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी कि ए माइनस डी प्लस में ए और प्लस में ए प्लस डी, ये जो सम है ये 24 के बराबर दे रखा है। तो मैं अगर ये 24 लिखता हूं तो देखिए यहां से d तो कैंसिल हो रहा है। सर ये कैसे, ये वाला d कैंसिल हो गया तो 3a जो है ना वो 24 आया और a जो है वो यहां से 8 आ गया। डन। अब नेक्स्ट अगर मैं बताता हूं राइट साइड, ये क्या यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कहता है उनका प्रोडक्ट है ना वो 440 है। तो अगर मैं इन तीनों यहाँ पे लिख देता हूं, अगर इन तीनों को प्रोडक्ट 44 दे रखा है 440, तो तीनों को मल्टीप्लाई करता हूं, ए माइनस डी ठीक है, और ए प्लस डी और यहाँ पे ए, इन तीनों का फोर फोर ज़ीरो दे रखा है। ए तो मुझे यहाँ दे ही रखा है, एट आ गया, तो यहाँ एट रखूँगा तो एट या माइन, अच्छा इन दोनों को ना ये तो आइडेंटिटी बनती है तो ये हो जाएगा। मैं पहले एट तो बाद में पुट करता हूँ, पहले यहाँ पे आइडेंटिटी से सोल्व करता हूँ। इसको A square minus D square लिख दिया और यहाँ से ए बाहर है फोर फोर जीरो, तो यहाँ से डी निकालता हूँ। कहता है भाई ए की वैल्यू पे एट रखा तो सिक्सटी फोर माइनस में डी स्क्वायर आ गया, ठीक है। और यहाँ वाला ए की वैल्यू पे एट रखा, इस एट को मैं ट्रांसपोज कर देता हूँ तो ये सिक्सटी फोर माइनस में डी स्क्वायर, एट अगर यहाँ आ जाता है तो डिवाइड करने पे एट फाइव या फोर्टी फिफ्टी फाइव आया। मुझे तो डी स्क्वायर चाहिए ना, तो डी स्क्वायर नेगेटिव है, डी स्क्वायर को वहाँ ले जाता हूँ, लो पॉजिटिव बन गया। और ये जो 55 है ना, इसको मैं ले आता हूँ इधर, 64 में से मैंने 55 माइनस करूँगा तो ये 9 बचा। अगर डी स्क्वायर 9 है तो डी की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस में थ्री। ये दो वैल्यू आई। हमसे क्या कह रहा है, नंबर निकालने हैं। चलिए बिल्कुल निकाल लेते हैं। तो जो नंबर्स है ना वो यहाँ लिख देते हैं। तो पहला मैंने जो माना था ना वो माना था अगर दो केस बनते हैं भाई, अगर d ले लेता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए प्लस का थ्री, तो ये क्या बन जाएगा एट माइनस में, यानी कि एट माइनस थ्री करूँगा तो फाइव आएगा। फिर a लिखा है तो तो a तो एट है, फिर a प्लस एट है, यानी कि एट प्लस मैं थ्री करूँगा यहाँ पे इलेवन आ गया। लेकिन अगर मैं d की वैल्यू माइनस वन लेता हूँ, देखिए ध्यान से आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे, यहाँ मैंने माइनस करा तो माइनस और माइनस हुआ तो यहाँ पे एट प्लस में यहाँ इलेवन आ गया, ये एट ही है। तो आपको नहीं लगता ये तो सेम है, बस रिवर्स हुआ है। तो this is answer. I hope आपको क्लियर हुई होगी बात। चलिए क्वेश्चन थ्री की बात करते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है, एक बार एग्जाम में भी आया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है सम ऑफ एन, एपी है, ध्यान रखना, मैं लिख देता हूं, ये कह रहा है solution यहाँ पे लिख देता हूं। कहता है कि सम ऑफ एन टर्म्स है वो एस वन है, बिल्कुल ठीक है, ये लीजिए। उसके बाद कहता है sum of two n terms है ना वो बराबर है एस टू के, ये लीजिए मैंने लिख दिया। फिर कहता है sum of first three n terms है वो बराबर है एस थ्री के। हमें प्रूव करना है ये वाला, राइट। अब ये जो प्रूव करना है ना, मैं टू प्रूव वाला जो है वो यहाँ लिख देता हूँ थोड़ा सा। ये कह रहा है टू प्रूव करना है एस थ्री जो है वो एक तरफ है, three time S two minus में एस वन। कुल मिला के मैं वैल्यू पुट कर देता हूं। क्या पुट करोगे सर? भाई एस वन जो है ना, इसका फार्मूला क्या होता है? ये फार्मूला होता है एन बाई टू और टू ए प्लस में एन माइनस में वन डी, ये बराबर है एस वन के, करेक्ट। ये अगर मैं बात करूं या आप नोट करोगे एस टू एन का, तो इसमें सिर्फ इतना आता है टू एन बाई टू और टू ए प्लस में यहां पे two n minus one d, ये वैल्यू आ जाती है किसकी, एस टू की। फिर अगर मैं बात करूं कि भैया ये अगर एस इसकी बात करें तो एस थ्री जो है ना वो आ जाता है थ्री एन बाई टू और ये मैंने लिख दिया टू ए प्लस में थ्री एन माइनस में वन डी। इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं। अगर लेफ्ट हैंड साइड में लिखूंगा तो एस थ्री है, ये तो एज इट इज आ जाएगा, यानी कि three n divided by two और ये हो गया टू ए प्लस में थ्री एन माइनस में वन डी। इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, आप भी एग्री करोगे। लेकिन अगर मैं राइट हैंड साइड की बात करूं तो थ्री तो एज इट इज लिखा मैंने, बिल्कुल ठीक है। फिर एस टू रखा तो एस टू तो ये है, लिख देता हूं, यानी कि टू एन बाई टू और ये हो जाएगा टू ए प्लस में two n minus one d. ये तो वैल्यू आई है किसकी, एस टू की। हमसे कह रहा है minus S one, S one की वैल्यू यहां रख देते हैं माइनस एन बाई टू और ये हो जाएगा टू ए प्लस में एन माइनस में वन डी और इसको मैंने कर दिया बंद, करेक्ट। नेक्स्ट ले लेते हैं। आपने ध्यान दिया कि इसमें कॉमन आ रहा है, चलिए कॉमन क्या आ रहा है, एन बाई टू यहां पे भी है, यहां पे भी है और ये थ्री बाहर है तो थ्री एन बाई टू मैंने बाहर ले लिया, यानी कि ये हो गया। ये अगर एन बाई टू बाहर चला जाता है, यहां से टू बचता है, इस टू को इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा टू टू जा फोर ए, बिल्कुल ठीक है। यहां पे ये हो जाएगा टू टू जा फोर एन माइनस में टू और ये डी है, करेक्ट है। सिमिलरली ये देखोगे बाहर अगर माइनस है तो ये हो जाएगा टू ए माइनस का और ये n minus one d. Next step मेरा जो है ना वो क्या है वो आपको दिखा देता हूं। ये थ्री एन बाई टू बिल्कुल कोई इशू नहीं करना, इस फोर ए में से टू ए माइनस करोगे टू ए बचेगा, ये फोर एन में से एक एन माइनस करोगे थ्री एन बचेगा, डी कॉमन ले रहा हूं, माइनस टू और ये प्लस वन करोगे तो माइनस वन। इतना इसको सिंप्लीफाई करने पे ऐसा बनता है। आपको नहीं लगता यही चीज तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड में है? So this is equal to, यानी कि एल यहां से क्या मिल, मिल गया, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है right hand side, hence proved कर देता हूं। बात बनी।
होप सो आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर ले लेते हैं। ऐसे क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बड़े आते हैं, इंपॉर्टेंट लिख देता हूं, ठीक है। क्वेश्चन देखिए बड़ा मजेदार है, कहते हैं find the sum of all number between, between अगर आ गया तो ये 200 है ना, ये काउंट आप नहीं कर सकते, बाउंड्री काउंट नहीं करेगी। और ये 400, राइट, ये भी काउंट नहीं होगी। कहते हैं डिविजिबल बाई 7, अगर 7 से डिविजिबल है ना, भाई मैंने काम करके देखा कि 200 क्या 7 से डिविजिबल है, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्स जीरो, एक्चुअल में 63 होता तो बांध बन जाता। 203 है ना, वो पहला नंबर है जो 7 से डिविजिबल होगा। डन हुई बात। अगला नंबर है 210, 7 का गैप होगा, फिर 217। सिमिलरली चलेंगे ना तो 400 चेक करें क्या, 400 को मैंने 7 से डिवाइड किया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन, यानी कि 1 एक्स्ट्रा है। अगर मैं 399 लिख देता हूं तो बिल्कुल सही होगा ये। तो मुझे जो मेरी, अ, अगर आप देखो सीक्वेंस बनी, ये सीक्वेंस बनी यहां से, ठीक है। तो जो सीक्वेंस है ना जिस पे मैं काम करने वाला हूं वो बनी, जिसका सम निकालूंगा वो क्या बनी, पहला नंबर 203, ठीक है जी, प्लस में दूसरा नंबर 210, प्लस में 217, ये 7 से डिविजिबल है और यहाँ पे 399 है। ये बन तो एपी रहा है, लेकिन एक इश्यू है कि भैया एन नहीं पता, एपी तो बन रहा है, तो इसको मैं क्या करता हूं, एनथ टर्म मान लेता हूं, 399 को मान लिया, और ए मुझे पता है 203 है, डी मुझे पता है 7 है, तो मेरा पहला टारगेट तो ये है कि मैं एन निकालूं और इस फार्मूले की हेल्प से मैं एन निकालूंगा। ए की वैल्यू रख दूं, लीजिए 203 रख दिया, प्लस में n माइनस वन, डी सेवन है, 399। अब मैं ये जो 203 है ना इसको यहां भेज देता हूं, तो 399 में 203 माइनस करते हैं तो देखिए ये क्या बनता है, 399 माइनस में 203, 9 में से 3 गया 6, 9 और ये 196 आया। ये अब मैं 7 को भेज देता हूं, 7 डिवीजन में जाएगा, 7 को डिवाइड किया तो 7 टू ज़ा यानी कि 28 आया। अब n आ जाएगा 28 प्लस में 1 यानी कि 29। डन। ये आधा क्वेश्चन है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना मैं यहाँ पे कर देता हूँ। हमें तो सम निकालने के लिए कहा था, तो सम कैसे निकालेंगे? चलिए सबसे पहले तो मैं इसको डिवाइड कर देता हूँ, यहाँ पे सम निकाल लेता हूँ राइट साइड में। सम का फार्मूला होता है, अगर आपको याद है, N by two A plus में एल। ये लास्ट टर्म है, लास्ट टर्म वाले से कर रहा हूँ। एन मेरा कितना आ गया 29, ठीक है, 29 बाई टू। ए मेरा कितना है, ये रहा भैया 203, बिल्कुल ठीक है। और 203 में मैं 399 ऐड करूंगा और 399 ऐड करा तो मेरा यहां से आ जाता है 602 और ये 29 और ये 2 नीचे है तो 2 1 जा और ये आपका 301 आया। देखिए 29 इंटू थ्री जीरो वन जो है वो अगर आपने नोट करा तो आ जाता है 8729। अगर आपका आंसर ये आ रहा है बिल्कुल करेक्ट है, बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। ओके ना, क्वेश्चन फाइव करते हैं। कहता है sum of integer from, from अगर आ गया ना तो आपको ध्यान में रखना है कि ये दोनों बाउंड्री काउंट करनी है। अगर बिटवीन आ जाता तो काउंट नहीं करनी थी। कहता है ये डिविजिबल बाय टू और और, और अगर आ जाता है तो इसका मतलब है कि या टू से भी होनी चाहिए, फाइव से भी होनी चाहिए और दोनों से तो होगा ही। एंड में हम टू और फाइव का कॉमन लेते। खैर पहले अगर मैं नंबर की बात करूं तो यहाँ पे ऐसे नंबर जो टू और फाइव से दोनों से डिविजिबल हैं तो वो होता टू फोर, ठीक है, फिर फाइव, फिर फाइव के बाद, अब सर फाइव क्यों ले रहे हो भैया, फाइव, फाइव से तो है, टू से नहीं हो तो क्या है। फिर आ जाएगा सिक्स, एट, टेन और टेन के बाद आ जाएगा ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन, वो इस तरह से जाएगा और यहां तक लास्ट नंबर हंड्रेड है। लेकिन ये जीपी और एपी कुछ नहीं बना रहा, आपने ध्यान दिया होगा, और हमें सम निकालना है। तो हम बड़ा अच्छा सा तरीका क्या है कि ये जो टू वाले हैं ना, इनको मैं एक साथ लिख लेता हूं। तो अगर मैं इनको लिखूंगा भाई two plus four plus six plus eight plus ten, और आपको पता भी हंड्रेड है ना, वो भी टू वाली टेबल में आता है, तो इसको मैंने एक तरफ एक साइड लिख लिया। प्लस में ये जो फाइव वाले हैं ना, आप देखिए मैंने फाइव वाले में टेन ऑलरेडी जा चुका है, तो फाइव के बाद फिफ्टीन आ रहा है, आपने ध्यान दिया। तो ये फाइव वाली जो सीरीज है इसको मैं अलग लिख लेता हूं, यानी कि कुल मिला के आपने अगर ध्यान दिया होगा इसमें तो ये आपका फाइव की टेबल नहीं कहूंगा क्योंकि टेन तो टू की साथ में मैंने लिखा है, और इसका लास्ट नंबर नाइन्टी फाइव हो जाएगा। डन हुई बात। सर अब क्या करने वाले हो, अब बड़ा आसान है, इसमें एपी जीपी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। देखो कैसे, अगर मैं इनमें से टू कॉमन ले लेता हूँ तो देखिए आप एग्री करो, ये कहीं ना कहीं आपका नेचुरल नंबर का सम बन रहा है। भाई टू कॉमन चला गया, ये लास्ट नंबर फिफ्टी है। और अगर मैं इसमें से फाइव कॉमन ले लेता हूँ तो ये ओड नंबर का सम बन रहा है और ओड नंबर का सम आपका लास्ट में यहाँ नाइनटीन तक जाएगा। तो ओड और इवन का सम का फार्मूला बता देता हूँ आपको क्या है। भाई नेचुरल नंबर का तो आप फार्मूला आपको पता ही है कि लास्ट नंबर, ठीक है, टू तो एज इट इज लिखते हैं, लास्ट नंबर उससे नेक्स्ट नंबर यानी कि n plus one divide by two, तो इस ब्रैकेट ने ये सम दे दिया, ठीक है। और ओड का बताता हूँ, ओड का क्या, देखिए ओड नंबर का सम का फार्मूला है कि जितने ओड नंबर होते हैं ना, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक दो तीन चार हैं तो ये चार का स्क्वायर होगा। आप बोलोगे सर यहाँ पे नंबर ऑफ ओड कितने होंगे? एक्चुअल में वन और ट्वेंटी के बीच में टोटल ओड नंबर है वो टेन है। सर कैसे निकाला आपने? भैया वन से ट्वेंटी में आधे इवन होते हैं आधे ओड होते हैं। तो ये जो ब्रैकेट है ना, इसका शॉर्टकट वे से सम निकालने का तरीका है टेन का स्क्वायर। बात समझ में आई कुछ? सर हम एपीजीपी से करते, बिल्कुल कर सकते हो। फिर ये टू से मैंने टू कट कर दिया, ये मैंने टू से टू कट करा, तो अगर आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव ये आ गया, और ये हंड्रेड को करोगे तो फाइव हंड्रेड आएगा, और इन दोनों को आप ऐड कर दोगे वो मेरा आंसर हो जाएगा। मेरा मानना है कि ये आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन ले लेते हैं, बड़ा मजेदार क्वेश्चन है ये भी। सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कहता है कि भैया sum of all two digit number which are divisible by four, two digit है ना, देखिए टू डिजिट के जो नंबर शुरू होते हैं ना वो भैया आप शुरू करोगे टेन से शुरू होते हैं, एग्री, और जाते हैं लास्ट में कहां तक, नाइनटी नाइन तक। कहता है डिविजिबल बाई फोर और जो यील्ड रिमाइंडर वन, तो डिविजिबल बाई फोर जो है वो, और भैया एक कंडीशन क्या है, रिमाइंडर जो है ना वो वन होना चाहिए। तो इस कंडीशन के हिसाब से जो नंबर है वो लिख देता हूं। तो इस कंडीशन के हिसाब से ट्वेल्व तो होगा नहीं, लेकिन ट्वेल्व से नेक्स्ट नंबर लेते हैं। ट्वेल्व से नेक्स्ट नंबर जो है ना वो फोर से डिविजिबल है और वन रिमाइंडर है, तो पहला मेरा आ जाएगा यहां से थर्टीन, और आपको पता है भैया फोर से डिविजिबल है तो नेक्स्ट सेवनटीन आ जाएगा, चार चार का गैप है। नेक्स्ट है वो ट्वेंटी वन आ जाएगा, नेक्स्ट है वो ट्वेंटी फाइव आएगा। सिमिलरली इस तरह से चलते रहे तो नाइन्टी सिक्स है ना वो इससे डिविजिबल होता है, तो नाइन्टी सिक्स फोर से है तो, तो एक ज्यादा इससे नाइन्टी सेवन आ गया।
हमें कह रहा है इनका सम निकालो। अगर मेरे पास ये series सही बन गई तो सम बड़ा आसान होता है, यानी कि इसमें मैं सम निकालूंगा तो ए जो है ना वो मेरा हो गया 13, ठीक है, डी जो है वो मेरा हो गया 4, लेकिन एक दिक्कत आ रही, एन नहीं मिल रहा, तो एन निकाल लेते हैं। I hope आप एग्री करोगे, पहले एन निकालते हैं, सम बाद में निकालेंगे। एन अगर नहीं पता तो ये लास्ट टर्म को मैं एनथ मान लेता हूं, ये लीजिए मैंने मान ली, और ए प्लस में एन माइनस वाला जो टर्म है ना वो 97 के बराबर रखूंगा। ए की वैल्यू मैंने 13 रखी, एन माइनस वन, डी की वैल्यू मैंने 4 रखी, ये 13 है ना मैंने यहाँ पे ट्रांसपोज कर दिया, तो ये अगर यहाँ पे जाएगा तो ये बन जाएगा 484 बना, फिर मैंने 4 यहाँ भेज दिया और एन माइनस वन करा तो ये 21 और एन यहाँ से मेरा 22 आया। चलिए अब सम की बात करते हैं। भैया हमें एक्चुअल में 22 टर्म्स का सम निकालना है, तो एस एन का जो फार्मूला है ना ये एपी में, तो एपी में एस एन का फार्मूला होता है, अगर आप लास्ट टर्म वाला बताता हूँ, लास्ट टर्म क्योंकि हमें पता है ना ए प्लस में एल, तो एन जो है वो 22 है, बिल्कुल ठीक है। फर्स्ट जो टर्म है ना वो मेरी है 13, ये लीजिए मैंने 13 लिख दी, और लास्ट टर्म है 97, इन दोनों को मैंने ऐड कर दिया, ये 11 और ऐड करा तो मेरा ये 110, यानी कि 1210 ये आंसर मेरा आया है। होप सो आपका भी यही होगा। चलिए क्वेश्चन सेवन्थ कर लेते हैं। ये एक दो बार एग्जाम में आया है, क्या क्वेश्चन है बताता हूँ। कहता है भाई एक फंक्शन दे रखा है, इसको ध्यान से देखना, एफ एक्स प्लस वाई है ना, ये इंटू कर रहा है, बिल्कुल ठीक है, और एक्स वाई नेचुरल नंबर भी है। कहता है एफ वन दे रखा है ये, और हमें सिग्मा समेशन दे रखा है, एन निकालना है। अब देखिए पहले तो इसका मीनिंग बताता हूं, ये जो है इसका क्या मीनिंग होता है समेशन का, उसके बाद बात करूंगा कि भाई नेक्स्ट करना क्या है। इसका मीनिंग होता है, फुल फॉर्म में लिख देता हूं, sigma x equal to one और एन एफ एक्स का मीनिंग है, ये कह रहा है एक्स वन पुट करोगे तो ये एफ वन आया, ठीक है, फिर वन के बाद टू पुट करोगे टू आया, और बीच में जो साइन है ना वो प्लस का आएगा, और एफ एन तक है, और ये कहता है वन ट्वेंटी के बराबर है, और हमें एन निकालने के लिए कह रहा है। देखिए एफ वन दे रखा है मुझे और हमें एफ टू नहीं दे रखा, एफ थ्री नहीं दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे एफ वन के बाद में टू और थ्री के लिए। सर कैसे, अगर ये वन दे रखा है और मुझे एफ टू निकालना है, एफ टू निकालना है तो एफ टू को मैं ऐसे लिख सकता हूं कि एफ वन प्लस में वन, बिल्कुल, और इस फंक्शन का मीनिंग हो जाता है एफ वन मल्टीप्लाई, ये भी वन आएगा, और ये थ्री है दो बार तो थ्री की पावर यहां पे टू आ गया।
सर फिर एफ थ्री कैसे निकालोगे? देखिए बिल्कुल बताता हूं। एफ थ्री अगर है, आप एग्री कर रहे हो, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या, टू प्लस में वन, ठीक है। और इसको ये अगर मैं फंक्शन में पुट करूं तो ये बन जाएगा एफ टू और यहाँ पे एफ वन। एफ टू तो भैया थ्री की पावर टू निकला, ये देखिए, और ये एफ वन जो है ये थ्री दे रखा है, तो अगर आप नोट करो ये थ्री की पावर थ्री आया। सिमिलरली ये तो जीपी बन रहा है, यानी कि एफ वन की जगह पे थ्री है, एफ टू की जगह पे थ्री की पावर टू है, एफ थ्री की जगह पे थ्री की पावर थ्री है, और अगर सेम वे में चलेंगे तो एफ एन की जगह पे थ्री की पावर एन और ये वन ट्वेंटी के बराबर है। हमें तो एन निकालना है ना, इसमें मैं जीपी का फार्मूला लगा दूं, ए मेरा थ्री है, बिल्कुल ठीक है, और कॉमन रेशियो जो है वो भी थ्री है, तो वो फार्मूला है वो ये बताता हूं। फार्मूला होता है A R N minus one divided by R minus one, right. तो इसमें फार्मूले में पुट करा थ्री आ जाएगा, थ्री की पावर एन माइनस वन और थ्री माइनस वन और ये बराबर है वन ट्वेंटी के। देखिए सोल्व करना बताता हूँ, ये टू हो गया ना, तो ये टू जाएगा तो भैया मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये थ्री जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि ऊपर टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, थ्री से कर दूंगा तो ये बन जाएगा थ्री वन जा और ये एटी बना, राइट। अगर ये एटी यहां तक आया है तो आगे बताता हूं, three N minus one is equal to eighty, one वहां जाएगा, three one is equal to eighty one, और एटी वन तो वैसे भी थ्री की पावर फोर होता है, तो ऑन कंपेरिजन मुझे एन की वैल्यू फोर आ गया। मेरा मानना है ये आपको समझ में आया होगा। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए क्वेश्चन एट करते हैं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कहते हैं सम ऑफ सम टर्म्स, भैया हमें पता ही नहीं कितनी टर्म्स हैं, तो नहीं पता होता तो बड़ा अच्छा तरीका है कि एस एन है ना, वो मान लीजिए एन टर्म्स का सम है ना, वो थ्री वन फाइव दे रखा है। कहता है whose first term and common ratio देगा। देखिए हमें क्या दे रखा है, कहता है भाई फर्स्ट टर्म है वो फाइव है और आर जो कॉमन रेशियो वो टू है, बिल्कुल ठीक है। हमें लास्ट टर्म निकालनी है और नंबर ऑफ टर्म्स, देखिए नंबर ऑफ टर्म्स का मतलब है एन निकालने के लिए कह रहा है और लास्ट में ए एन, ये दो चीजें हमें निकालनी है। ये अगर किसी जीपी में ना ए और आर मिल जाए तो कुछ भी पूछ लो, तो हम क्या करेंगे, एस एन का मुझे फार्मूला पता है सर, क्या होता है एस एन का फार्मूला होता है A R N minus one और divided by R minus one और ये बराबर है थ्री वन फाइव के। ए की जगह पे मैं फाइव पुट कर देता हूँ, ये लीजिए, आर की जगह पे टू की पावर एन पुट कर दिया और यहाँ पे डिनोमिनेटर में टू माइनस वन करोगे तो ऑब्वियसली ये तो भैया वन ही आएगा। अगला स्टेप क्या होगा, ये फाइव को ट्रांसपोज कर देते हैं वहां पे, तो टू एन माइनस वन है ना, वो थ्री वन फाइव डिवाइडेड बाई यहाँ ट्रांसपोज करूंगा सिक्सटी थ्री आ गया। माइनस वन को वहाँ पे ट्रांसपोज करूँगा तो सिक्सटी थ्री प्लस में वन आएगा, सिक्सटी फोर आ गया। अब मुझे पता है कि भैया ये सिक्सटी फोर है ना, टू की पावर सिक्स होती है, तो कॉमन अगर मैं देखूँ बेस सेम है तो एन की वैल्यू सिक्स आ गई। ये देखिए ये हमारा हाफ क्वेश्चन हुआ है, हमसे पूछा क्या था वो भी बताता हूँ आपको। चलिए मैं इसको यहाँ कर देता हूँ रिमेनिंग क्वेश्चन में। एन पूछा था, बिल्कुल ठीक है भैया, एन तो सिक्स आ गया, करेक्ट है, ये मैंने सिक्स है। फिर कहता है लास्ट टर्म निकालो। अब ये ए एन निकालने के लिए कह रहा है, आई होप आप फार्मूला एग्री कर रहे हो, ए एन का होता है A R N minus one, बिल्कुल ठीक है। ए की वैल्यू मेरे पास है ये रही फाइव, और आर की वैल्यू मेरे पास है ये रही टू, और एन की वैल्यू भी मिल गई मुझे, यानी कि ए सिक्स की बात हो रही, लास्ट टर्म तो वही है, तो सिक्स माइनस फाइव कर देंगे, सिक्स माइनस वन फाइव आ जाएगा, तो फाइव और टू की पावर फाइव होता है थर्टी टू। अगर आपका भी आंसर यानी कि वन सिक्सटी आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट है, डन हुई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, दैट इज नाइन्थ वाला। वेल, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बताता हूँ क्या कर रहा है। कहते हैं first term of a GP is one, लिख लेते हैं भैया ये फर्स्ट टर्म ए है। Sum of the third term, बिल्कुल ठीक है, ये कहता है भाई थर्ड टर्म का एंड फिफ्थ टर्म का सम, ये दोनों का नाइन जीरो है। फाइंड द कॉमन रेशियो, यानी कि ये कुल मिला के मुझे आर निकालने के लिए कह रहा है। तो बड़ा इजी, देखो ए मिल गया ना, ए मिलने से चीजें बहुत इजी हो जाती हैं। सर कैसे करोगे आप? हमें पता है भैया ए थ्री को मैं लिख सकता हूँ ए आर की पावर टू, ए फाइव को मैं लिख सकता हूँ ए आर की पावर फोर, राइट, और ये नाइन जीरो के बराबर है। ए की वैल्यू रख दूं तो ये आर की पावर टू, ए तो वन आ जाएगा ना यहाँ पे, और ये भी वन इंटू आर की पावर फोर, ये एक क्वाड्रेटिक बन गया। सर फिर भी देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको और इजी बना लेता हूँ, मैं ले, लेट कर लेता हूँ कि भाई आर की पावर टू है ना, इसको तो फॉर द टाइमिंग वाई ले लेता हूँ। अगर मैं ऐसा लेता हूँ तो ये तो बन जाएगा वाई, ठीक है, और ये हो जाएगा वाई का स्क्वायर। सर क्यों हो जाएगा? क्योंकि चार पावर है ना, और 90 को भी यहाँ ले आता हूँ, तो ये एक क्वाड्रेटिक बन गया। इस क्वाड्रेटिक के दो रूट निकालते हैं, कंडीशन क्या है, प्रोडक्ट ये होना चाहिए, ठीक है, सम वन। तो आई होप आप एग्री करोगे, अगर मैं टेन वाई और माइनस का नाइन वाई लिखूं तो हमारी ये कंडीशन फुलफिल हो रहा है। इन दोनों में से कॉमन आएगा y, तो y प्लस टेन आ गया, यहाँ से कॉमन आया माइनस नाइन तो y प्लस टेन आ गया।
अब देखिए यहाँ से एक चीज है, y प्लस में टेन और y माइनस का नाइन, ये दो मेरे ब्रैकेट बने। अब आपको पता है यहाँ इनको इक्वेट कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए मैं। चलिए मैंने इक्वेट कर दिया, तो इक्वेट करने पर मेरे पास y प्लस टेन को जीरो रखूंगा तो y माइनस टेन आया। भाई हो ही नहीं सकता, डिस्कार्डेड। सर क्यों डिस्कार्ड कर रहे हो? क्योंकि भैया y को तो मैंने क्या माना है, आर स्क्वायर माना है ना, आर किसी का स्क्वायर थोड़ी नेगेटिव होगा। सर फिर क्या लोगे, दूसरा ब्रैकेट y माइनस नाइन ये लिया, आ, y इजक्वल टू नाइन आया और y जो है भैया r के बराबर है, आर स्क्वायर नाइन आया, r की वैल्यू यानी कि मेरी r की वैल्यू प्लस माइनस थ्री आ गई। अगर आपका भी आंसर ये आ रहा है देन इट इज राइट, बिल्कुल सही बात है। डन, कॉमन रेशियो निकाला था। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ देखते हैं। वेल, काफी अच्छा क्वेश्चन है। कहता है भाई sum of three terms in a GP, इसमें भैया ये नहीं ले सकते ए अपॉन आर वाला, ध्यान रखना। तो इसमें क्या लेंगे सर, मैं तीन टर्म्स मान लेता हूं, यानी कि ए वन प्लस में ए टू और ए थ्री, ये तीनों टर्म्स का सम फिफ्टी सिक्स है, ठीक है। कहते हैं if you subtract one seven twenty one from these number we obtain A P मिल जाएगी। कहते हैं अगर मान लो ऐसा कर दें कि पहली वाले में से वन माइनस कर दें, ठीक है, दूसरी वाली में से सेवन माइनस कर दें, तीसरी वाली टर्म में से जो है ना वो बात करता है ट्वेंटी वन माइनस कर दें, तो रिजल्टिंग सीक्वेंस है ना वो एपी बना रही है। लेकिन पहले जो सीक्वेंस थी ना वो जीपी थी, तो अगर जीपी थी तो भैया ये चीज क्या हो जाएगी, A second term A R, third term A R की पावर टू, ये फिफ्टी सिक्स के बराबर है। अगर मैं इसको 56 ले रहता हूं, यहां पुट करता हूं, फर्स्ट टर्म में से वन माइनस करना है, लीजिए A minus one, second term यानी कि ए आर में से सेवन माइनस करना है, थर्ड टर्म ए आर की पावर टू में से, आ, ट्वेंटी वन। अगर ये ए पी बना रखा है तो देखिए एक बात बताता हूं, ब्रैकेट में लिख देता हूं, अगर कोई आपको कहे ना if A B C are in A P, तो ध्यान में रखना एक कंडीशन फुलफिल होगी, यानी कि two times of middle term है वो फर्स्ट और सेकंड थर्ड टर्म का सम के बराबर होगा। तो भैया मिडल टर्म तो हमारी ये है, तो आप लिख दोगे, ये मैंने ब्रैकेट में लिख दिया तो सीधा लिख सकता हूं टू टाइम्स किसका, ए आर माइनस सेवन, ये बराबर होगा पहली और थर्ड टर्म के सम के बराबर। ये फर्स्ट टर्म है और ये A R square minus twenty one ये सेकेंड टर्म है। सिंप्लीफाई कर लेते हैं और सिंप्लीफाई करके क्या कर लेते हैं, ए वाली एक तरफ ले लेते हैं। चलो ये पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं। ये two A R minus fourteen बना, ये ए प्लस में A R square minus twenty two बना। तो एक काम करते हैं, टू ए आर है ना, इसको मैं ले जाता हूं यहाँ पे और माइनस ट्वेंटी वन को यहाँ ले आता हूं।
तो एक तरफ ए प्लस में माइन ये उधर जाएगा ना, पहले मैं ये लिख लेता हूँ, ये माइनस का टू ए आर हो जाएगा और ये तो प्लस का ही रहेगा ए आर स्क्वेयर, और ये इधर लाएगा तो माइनस फोर्टीन था लेकिन प्लस का ट्वेंटी टू। देखना मैंने थोड़ा सा एक स्टेप बचाने के चक्कर में इनको ओरल करा है। सर फिर क्या बनेगा, ये अगर आप नोट करो तो ये तो बन गया हमारा सीधा सीधा एट, राइट, और ये ए माइनस में टू ए आर प्लस में ए आर स्क्वेयर बना। अब मैं इसको इक्वेशन वन मान लेता हूँ, इसको इक्वेशन टू मान लेता हूँ, और इक्वेशन वन है ना, इसको मैं डिवाइड कर देता हूँ इक्वेशन टू को, हमें ए एलिमिनेट हो जाएगा। सर कैसे, इस पूरे इक्वेशन में से अगर मैं ए बाहर ले लेता हूं तो वन प्लस में आर प्लस में आर स्क्वेयर बराबर है फिफ्टी सिक्स बचा, ठीक है। इसमें से भी ए बाहर ले लेता हूं और डिवाइड करूंगा तो ए बाहर लेने पे वन माइनस में टू आर प्लस में आर स्क्वेयर और ये बराबर हो गया, इसके नीचे आ जाएगा कितना, एट आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये मैंने क्यों करा है, ये इसलिए करा है क्योंकि ये ए से ए कैंसिल हो गया। फिर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा, लेकिन मैं पहले कट कर लेता हूं, एट वन जा एट सेवन जा, इजी हो जाएगा। तो मेरा नेक्स्ट स्टेप बनेगा सेवन जो है ना वो इसके पास आ जाएगा, इस ब्रैकेट में सेवन बाहर लिख देता हूँ, वन माइनस में टू आर प्लस में आर स्क्वेयर, और ये तो वन है ना, ये वन यहाँ इस पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई हुआ तो एज इट इज रहेगा वन प्लस में आर स्क्वेयर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो मेरे पास बनेगा आ, पहले सेवन माइनस में फोर्टीन आर प्लस में सेवन आर स्क्वेयर, यहाँ पे इसको भी यहाँ लाओ, इन सबको मैं एक तरफ क्यों लाया, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक बन रही है। सर कैसे बन रही है, देखो सेवन आर स्क्वेयर में से एक आर गया, सिक्स आर की पावर टू बना, फोर्टीन और एक ये आ गया, ये फिफ्टीन आर बना, और यहाँ पे अगर आप नोट करो सेवन और यहाँ से मान लीजिए एक माइनस वन करोगे तो ये प्लस का सिक्स बचा। अब ऐसे दो नंबर जिनका थर्टी सिक्स हो प्रोडक्ट और सम ये हो तो वो होते हैं सिक्स आर स्क्वेयर माइनस का ट्वेल्व आर और माइनस का थ्री आर प्लस में सिक्स इक्वल टू जीरो। इसमें से अगर मैं कॉमन ले लेता हूं तो देखिए सिक्स आर कॉमन लेने पे आर माइनस टू बचा, यहाँ माइनस थ्री कॉमन लेने पे आर माइनस टू बचा, तो आर माइनस टू एक ब्रैकेट बनेगा और सिक्स आर माइनस थ्री जो है ये दूसरा ब्रैकेट बनेगा। डन। अगर आपने नोट करा होगा तो इससे जो इक्वेशन बने ना वो आगे यहीं बना देता हूं, लीजिए ये आपको बन जाएगा। इस तरह से सोल्व कर देता हूं और लाइन ड्रॉ कर देता हूं जिससे कि पेज का यूटिलाइजेशन अच्छा हो जाए। So this is the next step.
हमारा आर फाइंड द नंबर था ना, आर अगर टू आया एक केस में बिल्कुल ठीक है, केस दूसरे में सिक्स आर माइनस थ्री अगर जीरो है ना तो आर की वैल्यू वन बाई टू आया, और आर अगर टू है तो ए तो मैंने निकालना पड़ेगा, निकाल लेते हैं। ए यहाँ पे मैं पुट कर देता हूं। देखिए इक्वेशन वन में ना हम अगर पुट कर देते हैं, इस इक्वेशन में मैं पुट कर देता हूं are is equal to two, तो ये बन जाएगा ए प्लस में टू ए प्लस में टू टू जा four A is equal to fifty six, और यहाँ से एट ए इज इक्वल टू यानी कि सिक्स सेवन ए आया, सॉरी एट ए नहीं आएगा, यहाँ से मेरे पास आया seven A equal to fifty six और सेवन ए फिफ्टी सिक्स है तो ए इज इक्वल टू एट आया। तो ए अगर एट आता है, आर अगर टू आता है तो मेरे तीन नंबर हो जाएंगे। लिख देता हूं एट, इसको डबल करा सिक्सटीन, इसको करा थर्टी टू। लेकिन दूसरा केस भी तो देख लेते हैं, दूसरा केस क्या करें। अगर मैं आर ये ले लेता हूं वन बाई टू और अगर वन बाई टू यहां पुट कर देता हूं तो देखिए ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है ए प्लस में ए बाई टू प्लस में यहाँ पे ए बाई फोर, और इसको सिंप्लीफाई करने पर मेरे पास जो आता है ना वैल्यू ए की, वो अलग आ जाती है। ए की वैल्यू यहाँ थर्टी टू आ रही है। बात समझ में आई? अब ये देखो थर्टी टू वैल्यू आई तो यहाँ की जो भैया जीपी बनेगी ना वो बनेगी थर्टी टू, फिर वन बाई टू से मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्सटीन और फिर एट। आपको नहीं लगता ये बराबर है? डन, होप सो आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन करते हैं, बड़ा इजी क्वेश्चन है। कहता है एक जीपी है और उस जीपी में इवन नंबर ऑफ टर्म्स है। इवन नंबर टर्म्स का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए मैं फर्स्ट टर्म ए वन ले लेता हूँ, सेकंड ए टू ले लेता हूँ, फिर ए थ्री ले लिया मैंने, तो ये मान लेता हूँ कि भैया ए टू एन है ना, इसमें ए टू एन का मतलब है इवन नंबर होगी, ठीक है। कहते हैं if sum of all the terms is five times the sum of terms occupying odd places, ये ओड प्लेसेस की बात कर रहे हैं। और फिर कहता है फाइंड द कॉमन रेशियो, हमें आर निकालने की बात हो रही है। देखिए सबसे पहले कह रहे हैं sum of all the terms, तो इसके सम को अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये कह रहा है कि इसका जो सम है ना उसको एस टू एन से रिप्रेजेंट करूंगा। कहता है वो बराबर है sum of terms occupying odd places five times. अच्छा ओड प्लेसेस कौन सी होंगी, मान लीजिए वन, ठीक है भैया फर्स्ट वन, फिर थ्री वाली, फिर अगर आप बात करोगे फाइव वाली, ये ओड प्लेसेस पे है ना। और इससे जस्ट पहले जो होगी ना सर कौन सी होगी, A two N minus one, यानी कि वो वाली भी ओड प्लेसेस होगी।
इसके बराबर है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। पहले आप ये एग्री करोगे कि भैया ये राइट हैंड साइड में ए वन की जगह पे तो ए लिख दिया मैंने, ए की पावर थ्री का मतलब है ए आर स्क्वेयर, ठीक है, ए की पावर फाइव का मतलब है ए आर की पावर फोर, और इसी तरह से चले तो अगर आपने ध्यान दिया ये A two N minus one है ना, देखिए ए एन क्या होता है A R N minus one, ठीक है, ए एन माइनस वन क्या हो जाएगा या टू एन माइनस वन क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा A R two N minus one, तो माइनस टू हो जाएगा। बात समझ में आई कुछ? तो मैं इसकी जगह पे लिख देता हूं A R two N minus में टू। अब बात है कि ये तो जीपी बन रहा है, इसमें बस जो फर्स्ट टर्म है वो तो ए है और कॉमन रेशियो जो है ना वो यहां पे आर स्क्वेयर है। बात बनी, कॉमन रेशियो यहां पे आर स्क्वेयर है। तो इसका मैं अगर सम निकालता हूं तो फाइव टाइम तो ये बाहर एज इट इज रख देता हूं। तो इस फार्मूले में ए हमारा क्या है, बिल्कुल ये लीजिए, और आर कितना है, R common ratio R square है, आर स्क्वेयर के आगे एन लगाना है। तो देखिए इस फार्मूले में कॉमन रेशियो के ऊपर एन पावर है, तो ये लीजिए भैया कॉमन रेशियो के पावर एन लिख दी, बिल्कुल ठीक है, माइनस का वन राइट, ये भी लीजिए मैंने सही कर दिया। उसके बाद नीचे कह रहा है आर माइनस वन, आर हमारा ये है ना, तो आर स्क्वेयर माइनस वन है, ये मेरा राइट हैंड साइड है। सर लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, एस टू एन जो है ना, अगर इस फार्मूले में एस टू एन लिखूं, लिखूंगा तो वो हो जाएगा ए, ठीक है, आर, और यहां पे आर कॉमन रेशियो तो आर ही है ना, और यहां पे टू एन माइनस वन और divided by R minus one हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, आपको थोड़ा सा क्लियर हो गया मैं कर क्या रहा हूं, चलिए वापस बताता हूं। इसको मैं अगर ऐसे लिख दूं A R two N minus one और ये आर माइनस वन है, यहां पे देखो, देखो ये भी तो टू आर टू एन हो जाएगा, तो five times as it is, इसको सिंप्लीफाई करेंगे ना तो ये हो जाएगा ए और आर टू एन और माइनस वन, और अगर आप एग्री कर रहे हो तो ये एक आइडेंटिटी है, वो आइडेंटिटी बनती है आर माइनस वन और आर प्लस में वन। सर अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, अब बड़ा आसान हो गया हमारे लिए, क्या ये पूरे का पूरा इसके साथ कैंसिल हो रहा है, ये R minus one R minus one से कैंसिल हो रहा है, यहां से मुझे मिला one upon one equal to five divided by R plus में वन। अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं, ऑन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेरा answer R plus one equal to five और आर की वैल्यू फोर आ गया। तो हमसे पूछा गया था कॉमन रेशियो, बिल्कुल ठीक है, तो ये मेरा आंसर होगा कॉमन रेशियो यहां पे फोर हो गया।
डन। चलिए आपको समझ में आ गया तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ करते हैं। ट्वेल्थ क्या कहना चाह रहा है, ये आ, बात कर रहा है एपी की। कहता है भाई sum of first four terms of AP, यानी कि ए वन प्लस में ए टू प्लस में ए थ्री और ये चार टर्म्स का जो सम है ना वो फिफ्टी सिक्स है, करेक्ट है, ये लीजिए। फिर कहते हैं sum of the last four terms is this one. अच्छा, लास्ट फोर टर्म का मतलब है मान लीजिए ए एन लास्ट है ना, और ए एन से पहले वाला ए एन माइनस वन होगा, और इससे पहले ए एन माइनस टू होगा, और इससे पहले ए एन माइनस थ्री, यानी कि ये लास्ट की जो चार टर्म है इनका सम दे रखा है मेरे को वन वन टू, राइट। और फर्स्ट टर्म भी दे रखा है, यानी कि ये चीज तो हमें गिवन है, ए दे रखा है इलेवन, हमें नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है। बड़ा आसान है सर, कैसे करोगे आप? देखिए एपी में फर्स्ट टर्म तो ए होता है, बिल्कुल ठीक है, और ये वाला होता है ए प्लस डी, बिल्कुल करेक्ट है, ये वाला होता है ए प्लस टू डी, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे ए प्लस में थ्री डी आ जाएगा, और ये बराबर दे रखा है फिफ्टी सिक्स, तो one two three four, four A हो गया, ठीक है। फिर डी है, डी वन और ये थ्री और थ्री ए हो गया सिक्स, यानी कि सिक्स डी जो है ये फिफ्टी सिक्स के बराबर है। ए की वैल्यू तो इलेवन है, तो यहाँ पे फोर इंटू इलेवन रख दिया, प्लस में six D is equal to fifty six, ये फोर्टी फोर है, फिफ्टी सिक्स में से फोर्टी फोर में माइनस कर दूंगा तो यहाँ से ट्वेल्व आया, और डी जो है ट्वेल्व बाई सिक्स, यानी कि कॉमन डिफरेंस भी मेरे पास आ गया, और कॉमन डिफरेंस के बाद ए तो ऑलरेडी दे ही रखा है। अब एन निकालना है ना, तो एन निकाल लेते हैं। देखिए एन कैसे निकालते हैं, ये जो इंफॉर्मेशन दे रखी है मुझे इसमें एन आ जाएगा आराम से। मैं आपको बताता हूं कैसे। आपको पता भी ए एन जो है ना, पहले तो ये लिखते हैं ए एन माइनस थ्री किसके बराबर होता है, ये होता है ए प्लस में एन माइनस थ्री और माइनस वन डी। क्लियर हुई बात? आगे ले लेते हैं, ये किसका बराबर होगा, ए प्लस में N minus two minus one और डी, बिल्कुल ठीक है। ये किसके बराबर होगा, ए प्लस में एन माइनस में वन माइनस वन, और ये उसके बाद अगर ये करें तो ए प्लस में एन माइनस वन डी, ये बराबर है मेरा वन वन टू के। तो यहां पे ए जो है ना वो भी चार बार है, यहां पे मुझे ए प्लस लिखना चाहिए था तो ये चार ए हो गया, तो ये मैं ठीक से लिख देता हूँ जिससे कि कंफ्यूजन ना हो। ये आएगा ए प्लस में, तो ए और ये प्लस आएगा, तो इसको करूँगा तो ये फोर ए आएगा, बिल्कुल ठीक है। और मैं डी है ना, अगर मैं कॉमन ले लेता हूँ, डी कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ से देखिए कितना आ गया, एन माइनस में फोर, यहाँ से कितना आएगा एन माइनस में थ्री, यहाँ से कितना आएगा एन माइनस में टू, और यहाँ से कितना आएगा एन माइनस में वन। ये वन वन टू के बराबर है, ठीक है। ए और डी की वैल्यू पुट करते हैं, डी मेरा टू है, ए इलेवन है, यहाँ से तो इलेवन पुट करोगे तो फोर इंटू इलेवन, ठीक है। एन है ना one two three four, four N हो गया, माइनस में फोर और थ्री सेवन, सेवन और थ्री ये हो गया माइनस का टेन, और यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया मैंने two, this is one one two. तो सबसे पहले इस फोर्टी फोर को यहाँ पे भेजा, तो फोर एन माइनस में टेन और multiply by two, one one two में से मैंने फोर्टी फोर माइनस किया तो ये हो गया ट्वेल्व में से फोर गया एट और टेन में से फोर गया सिक्स आ गया। अब इस टू को वहाँ भेज दूँगा तो फोर एन माइनस टेन है ना, ये टू के बराबर हो जाएगा, तो थर्टी फोर आ गया। अब ये टेन को वहाँ भेज देता हूँ तो थर्टी फोर प्लस में टेन फोर्टी फोर आ गया। एन की वैल्यू आ जाएगी forty four upon four eleven. अगर आपका भी आंसर इलेवन आ रहा है तो बिल्कुल करेक्ट है। हमसे क्या पूछा था, नंबर ऑफ टर्म्स, बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन कर लेते हैं, क्या है। अच्छा क्वेश्चन है, इजी भी है। कहता है भाई ये तीनों अगर बराबर हैं तो शो करो A B C D G P में। देखिए अगर ये तीन टर्म्स जीपी में होती है ना, आपको याद दिलाता हूं, तो उसका मीनिंग होता है B square is equal to A C, ठीक है। तो सर यहाँ पे तो अगर आपको देखा जाए तो चार टर्म दे रखे हैं, राइट। तो एक तरह से लिखता हूं टू प्रूव करना क्या है, टू प्रूव क्या करना है, अगर ये चारों टर्म जीपी में है तो मिड इसका बी का स्क्वायर जो है वो ए सी के बराबर आएगा, पहला ये प्रूव करना है। और फिर ये अगर तीनों टर्म्स लू लास्ट वाली तो सी का जो स्क्वायर है वो बराबर है बी डी के। ये दोनों अगर मैं प्रूव कर देता हूं तो बाय डिफॉल्ट ये जीपी में बन जाएगा, ठीक है। सर कैसे करोगे, पहले इन दोनों को ले लेता हूं और इन दोनों को लेके मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं, यानी कि ए solution यहां लिख देता हूं, ए प्लस में B x divided by A minus B x बराबर है बी प्लस में C x divided by B minus C x. और यहाँ पे ऑन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करा तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे ये चीज इसके साथ मल्टीप्लाई होगी, तो ए प्लस में बी एक्स मल्टीप्लाई है बी माइनस में सी एक्स, ठीक है, और ये वाली चीज़ इसके साथ मल्टीप्लाई होगी तो ए माइनस में बी एक्स और बी प्लस में सी एक्स, ये मल्टीप्लाई हो गया। चलिए इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ए अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ए बी माइनस में ए सी एक्स, फिर ये बी एक्स से करेंगे तो यहाँ पे बी स्क्वेयर एक्स माइनस में B C x square, right side में आते हैं, ए इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी प्लस में ए सी एक्स, ठीक है, फिर माइनस बी से करेंगे तो माइनस का बी स्क्वेयर एक्स और माइनस में बी सी एक्स। इसको अगर आप ध्यान से देखें, देखिए भैया ये ए बी पॉजिटिव है, इक्वल टू के साइड सेम साइन वाले कट जाते हैं, ए सी एक्स है ये आपने नोट करा, ये एक और चीज कैंसिल हो रही है, लेकिन ये दोनों का डिफरेंट साइन है, इसको ट्रांसपोज करेंगे तो बी स्क्वेयर एक्स और B square x two B square x हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है। ये जो है ना बी सी एक्स स्क्वेयर और यहाँ पे भी बी सी एक्स स्क्वेयर था, ये सेम साइन है तो कैंसिल हो जाएगा, लेकिन ये ए सी एक्स और ये ए सी एक्स है, ये वहां जाएगा तो two times A C x बन जाएगा, यहां से टू से टू कैंसिल होगा एक्स से, तो B square is equal to A C आ गया। ये मेरा पहला पार्ट है, क्लियर हुई बात। चलिए नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं। देखिए अब मैं इनको ले लेता हूं, इनको लेके क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं, ठीक है, यानी कि मैं लिखता हूं यहां पे b प्लस में c x divided by b minus c x, ये बराबर है c प्लस में d x divided by c minus d x. अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं तो ये हो जाएगा b plus c x bracket के अंदर c माइनस डी एक्स, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा c प्लस में डी एक्स और यहाँ पे ये हो जाएगा b माइनस में सी एक्स। मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा b into c, B C minus में बी डी एक्स प्लस में सी स्क्वेयर एक्स माइनस में c d x square, right. इसको अगर आप सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा b c minus c square x और यहाँ पे इसको करोगे तो ये हो जाएगा प्लस में बी डी एक्स माइनस में b c x square, right. अब ये माइनस में सी डी एक्स स्क्वेयर, इसको मैं थोड़ा सा करेक्शन कर देता हूं क्योंकि ये आपको सही से आना चाहिए। तो ये बन जाएगा आपका आ, ये डी एक्स और ये वाला तो माइनस का सी डी एक्स स्क्वेयर।
अब देखिए सेम तरह से ये कैंसिल हो रहा है। सर कैसे? ये माइनस का सी डी एक्स स्क्वेयर इसके साथ सेम साइन है, फिर ये जो बी सी है इसके साथ कैंसिल हो रहा है, और ये सी स्क्वेयर को मैं ट्रांसपोज कर दूंगा तो यहाँ पे two time c square x बना। ये माइनस बी डी एक्स है ना, इसको मैं वहां ले जाऊंगा तो ये बी डी एक्स और ये बी डी एक्स है ना, two times b d x बना। एक्स से एक्स कैंसिल हुआ, टू से two, c square is equal to b d आया। ये चीज प्रूव करना और ये चीज प्रूव करना, तो देखिए सेकंड पार्ट यही तो था। फ्रॉम इसको इक्वेशन वन ले लो, इसको इक्वेशन टू ले लो, तो फ्रॉम वन एंड टू मैं फ्रॉम वन एंड टू ये लिख सकता हूं कि A B C D are in G P. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन कर लेते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। कहता है भाई एस है ना वो सम को रिप्रेजेंट करता है, पी प्रोडक्ट को, और आर सम ऑफ रेसिप्रोकल को अंडरलाइन करता हूं ऑफ ए जीपी। यानी कि एक जीपी ले लेते हैं, मैं यहाँ पे जीपी की बात कर रहा हूँ, तो जीपी जो है वो हमारी है A A R, right, A R की पावर टू और ये A R N minus one, right. S अगर सम को रिप्रेजेंट करता है तो एस एन जो है वो ये होगा ए प्लस में आर एन माइनस वन और R N minus one divided by R minus one. ये मेरा एस की रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। अब मैं पी की तरफ जाता हूं, देखो ये पी क्या कह रहा है। पी प्रोडक्ट का मतलब है कि भैया इनको मल्टीप्लाई करोगे ना, ए ए आर ए आर की पावर टू और इस तरह से A R N minus one, तो ए जो है उनको मैं अलग मल्टीप्लाई कर लेता हूं, बिल्कुल ठीक है, राइट। और ये जो आर है ना ये अलग मल्टीप्लाई करता हूं, आर की पावर वन, आर की पावर टू, और ये आप नोट करोगे तो यहाँ पे ये जीपी बन रहा है। तो ए तो एन टाइम्स आया है ना, तो ये बन जाएगा ए की पावर एन, ठीक है। और यहाँ पे मैं जीपी का फार्मूला लगाऊंगा, तो ये, अ, जीपी का फार्मूला लगाऊंगा तो ये फार्मूला अगर आप नोट करोगे तो, अ, जीपी का फार्मूले से पहले मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ क्या, ये नेचुरल नंबर का सम बन रहा है, यानी कि जीपी ना बन के और नेचुरल नंबर का सम बन रहा है, तो ये चीज बन जाएगी आपकी ए आर लास्ट टर्म यानी कि नेक्स्ट टर्म और डिवाइडेड बाय टू। ये मेरा रिप्रेजेंटेशन पी है। डन हुई बात।
अब पी भी हो गया तो अब अगली चीज चीज पे बात करते हैं। वो ये कह रहा है कि जो आर है ना वो एक्चुअल में रिप्रेजेंट करता है रेसिप्रोकल ऑफ जीपी, यानी कि वन बाई ए, ठीक है, फिर वन बाई ए आर, अगर नोट करो तो वन बाई ए आर की पावर टू, और इस तरह से one by A R N minus one. यहाँ पे इसके सम को रिप्रेजेंट करता है, तो सम का मतलब है मुझे यहाँ पे प्लस का साइन लगाना पड़ेगा, तो ये प्लस का साइन है। तो चलिए यहाँ पे जीपी बनाते हैं। इसमें फर्स्ट टर्म जो है ना ए, वो यानी कि यहाँ लिख देता हूँ फर्स्ट टर्म, और हमें ये फर्स्ट टर्म जो है वो मिल गई है वन बाई ए, करेक्ट है। और इसमें कॉमन जो रेशियो है ना, कॉमन रेशियो वो है मेरा वन बाई आर, और यहाँ आर सम को रिप्रेजेंट करता है तो आर बराबर हो जाएगा। देखिए फार्मूला तो ये है ना, अगर मैं आपको रिपीट कराऊं तो एस एन का क्या फार्मूला, ए, ठीक है, वन माइनस में आर की power N divided by one minus R. तो इसी फार्मूले में पुट करता हूं। ए की जगह पे मैंने क्या लिखा, वन बाई ए, ठीक है, वन माइनस में आर है वन बाई आर, तो वन बाई आर की पावर एन हो जाएगा, और नीचे भी हो जाएगा वन माइनस में वन बाई आर. इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बन जाएगा one by A as it is, R की पावर एन माइनस वन और ये आर एन बचा, ठीक है, डिवाइडेड बाई आर माइनस में वन अपॉन आर आ गया। इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो ये बन जाएगा वन बाई ए आर की एन माइनस वन, इसको हम बिल्कुल एज इट इज लिख रहे हैं। ये आर है ना यहाँ ऊपर चला जाएगा, तो ये लीजिए आर आ गया, और यहाँ पे नीचे आर की पावर एन आएगा और बगल में आर की पावर एन माइनस वन। तो ये आर और ये आर माइनस एन, इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करके लिखूं तो मेरा नीचे ए और आर एन माइनस वन हो जाएगा। सर ये क्यों हो गया? क्योंकि एक वाल ये जो आर है ना, जो मैंने अभी रेज करा है, यानी कि ये वाला आर और इसको करोगे तो आर माइनस वन, और ऊपर मेरा बचा आर एन माइनस वन और नीचे बचा आर माइनस वन। ये मेरा है आर की वैल्यू, डन। अब ये पी है, ये एस है और ये आर है। हमें कहता है ये प्रूव करो कि भैया ये इसके बराबर है। तो मेरा जो नेक्स्ट टारगेट है ना वो ये रहेगा। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूं, देखिए कैसे।
ये ना हमें टू प्रूव क्या करना है, हमें टू प्रूव यहाँ पे करना है कि भाई पी स्क्वेयर आर की पावर एन बराबर है एस की पावर एन। तो पी की वैल्यू ये मैं ले लेता हूँ और ये आप कह रहे हो कि पावर टू करो, तो इसकी अगर मैं पावर टू लिखता हूँ ए एन और R N minus N minus two की पावर टू लिख दिया, बिल्कुल ठीक है, ये लीजिए, मैं लेफ्ट हैंड साइड को पहले सोल्व कर लेता हूँ, राइट। फिर आर की पावर एन, ये मेरा आर है, इसकी पावर अगर मैं एन लगाता हूं तो देखिए ये बन जाएगा इस वन बाई ए की पावर भी एन लगेगा, और यहां से अगर आप नोट करोगे तो R N into N minus one हो जाएगा, और ये पूरे का पूरा जो है ना आर एन माइनस वन और आर माइनस वन इसकी पावर एन हो जाएगी। अब अगर आप नोट करें तो ये चीज को मैं फर्दर लिख सकता हूं सिंप्लीफाई करके, ए ये टू है ना, तो ये अगर मल्टीप्लाई होगा तो ए की पावर टू एन आ जाएगी, राइट। और यहाँ पे ये जो टू है इसके साथ कट हो जाएगा तो आर की power n into n minus one, और यहाँ इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो डिनोमिनेटर में है हमारे पास ए एन और ये R N into N minus one, और यहाँ पे हमारे पास जो बचता है ना वो R N minus one, R minus one और होल पावर एन बचता है। तो यहाँ कट करिए, आपको नहीं लगता ये दोनों ये पावर यानी कि इसको स्क्वायर करेंगे तो ये ए की पावर टू एन से ए एन है तो ए की पावर एन बचेगा और ये पूरे का पूरा कैंसिल हो गया, तो ये बचा ए की power n R n minus one, और इसका मुझे ये मेरा लेफ्ट हैंड साइड है, राइट, और यही राइट हैंड साइड है। सर कैसे आप कह रहे हो राइट हैंड साइड है? ये कहता है एस की पावर एन, एस मेरा ये है, इसकी पावर मैं एन लिखता हूं तो देखिए राइट हैंड साइड क्या हो जाएगा, यहां पे लिख देता हूं right hand side S N जो है ना, यानी कि इसकी पावर करूंगा तो यहां एन लग जाएगा, बिल्कुल ठीक है ये लग गया, और आर की एन माइनस वन और आर माइनस वन है, इसकी पावर भी एन। आपको नहीं लगता ये दोनों बराबर है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर हो गया right hand side, hence proved. यही तो हमें प्रूव करने के लिए कहा गया था। डन हुई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये और इजी क्वेश्चन है, कहता है कि भाई पी आपको दे क्या रखा है, ये कह रहा है कि भाई एक एपी है, राइट, उस एपी में एपी जो है ना वो ए के बराबर है, करेक्ट है, और जो क्यूथ टर्म है वो बी के बराबर है और जो आरथ टर्म है ना वो सी के बराबर है। ये प्रूव करना है हमें। तो इस एपी को मैं ले लेता हूं, कैसे कैपिटल में ले लेता हूं। सर एपी कैसे ले रहा हूं? इस एपी को मैंने माना कैपिटल ए और ए प्लस डी और इस तरह से ले लिया। सर कैपिटल क्यों ले रहे हो? क्योंकि ऑलरेडी इसमें ए बी सी है। तो ये चीज बन जाएगी ए प्लस में पी माइनस में वन कैपिटल डी ए के बराबर, ठीक है। ये मेरा फर्स्ट हो गया, राइट। इंक चेंज कर लेता हूं। ये बन जाएगा कैपिटल ए प्लस में क्यू माइनस वन डी बराबर है बी, ये मेरा सेकंड हो गया, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं। फिर ये बन जाएगा ए प्लस में R minus one capital D बराबर है सी। अब मैं क्या करने वाला हूं, इसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे। जब आप पुट करोगे ना ए की वैल्यू ए बी सी, यानी कि इसमें पुट करेंगे, इस लेफ्ट हैंड साइड में लिख लेता हूं, लेफ्ट हैंड साइड में Q माइनस आर, यहां पे इसको मल्टीप्लाई ए के साथ करने वाला हूं मैं, आर माइनस पी बी के साथ मल्टीप्लाई करने वाला हूं, और P माइनस क्यू है ये C के साथ, ठीक है। तो A की वैल्यू रखते हैं, ये क्या कह रहे हैं, Q माइनस में R और A की वैल्यू ये रही, यानी कि पूरे का पूरा लिख देता हूं ब्रैकेट उठा के, A प्लस में P माइनस में वन कैपिटल D ब्रैकेट बंद, ठीक है। अब ये जो R माइनस में P है ना, ये मैंने B लिखा तो ये P है, इसका नंबर है R माइनस में P, और ये B की वैल्यू रखने वाला हूं, B ये है ना, यानी कि A प्लस में Q माइनस वन डी और ब्रैकेट का बंद, राइट भैया। उसके बाद आप नोट करें, ये आ, पुट करूंगा P माइनस क्यू, ये लीजिए P माइनस क्यू, और इस ब्रैकेट में लिखने वाला हूं A प्लस में आर माइनस में वन डी और ये ब्रैकेट बंद। अब मैं अंदर मल्टीप्लाई करूंगा ना, तो जो A है ना उसकी टर्म्स को एक साथ ले लेता हूं, ये A के साथ है, तो आप ध्यान से देखना। अब मेन जो है, तो यहां मैं A के साथ मेरे पास आएगा A कॉमन अगर मैं ले लूंगा ना, तो यहां से आएगा Q माइनस आर, ठीक है जी, यहां से आएगा कॉमन R माइनस पी, ठीक है जी, यहां से आएगा P माइनस क्यू, बिल्कुल ठीक है। अगर मैं फिर अब D अगर कॉमन ले लेता हूं, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, तो D बाहर अगर मैं ले लेता हूं तो देखिए क्या बचता है। ये कह रहा है कि Q माइनस में R और यहां से P माइनस में वन, ठीक है, यहां से आर माइनस में पी और यहाँ से क्यू माइनस में वन, ठीक है। यहाँ से पी माइनस में क्यू और यहाँ से आर माइनस में वन। अगर आप नोट करें, देखिए कैंसिल हो रहा है, अगर ये कैंसिल हो गया तो ये ए के साथ बना जीरो, बिल्कुल ठीक है। और अगर आप देखो डी के साथ भी जीरो कैसे बनेगा, अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, क्यू को इसके साथ मल्टीप्लाई किया पी क्यू माइनस क्यू, फिर आर को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो माइनस पी आर प्लस में आर, ये तो आया पहले का। फिर इस आर को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो क्यू आर माइनस में आर आएगा, माइनस पी क्यू और प्लस में पी आएगा। फिर इस पी को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो पी आर माइनस पी आएगा, माइनस क्यू आर प्लस में क्यू आएगा। अगर आपने ध्यान दिया ये भी तो कैंसिल हो रहा है सर, कैसे? ये वाला जो पी क्यू है प्लस का पी क्यू है और ये माइनस का है, तो ये भी जीरो बन जाएगा। अगर दोनों ये सारे कैंसिल होके जीरो बन जाता है, और मुझे लगता है राइट हैंड साइड मेरा जीरो ही तो है, तो हेंस प्रूव लिख देता हूं। बात समझ में आई? ये मेरा क्वेश्चन 15 था। अब इस वीडियो का ना मैंने क्वेश्चन 16 तक ही करें, ये लास्ट करा है, ज्यादा लेंथी हो रहे थे। अगले वीडियो में 17 तो ऑनवर्ड्स कर लेता हूं। क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कहता है ये एपी बना रहे हैं तो प्रूव करो कि भाई एबीसी भी एपी में है। देखिए अगर इसको सिंप्लीफाई कर रहा हूं, सिंप्लीफाई कर लेता हूं तो ये ए और एलसीएम अगर मैं ले लेता हूं तो बी प्लस बी सी और यहां पे बी प्लस सी बना, ठीक है, इसको ले लेते हैं। तो ये भैया आपका बी एज इट इज, ये ए प्लस सी बना और ए सी, ये मैंने एलसीएम लिया है और कुछ नहीं किया। इस टर्म का एलसीएम ए और बी आएगा, ये लीजिए ए बी ले लिया, और यहाँ पे ए प्लस बी ऊपर चला जाएगा सी। देखिए इसको मैं फर्दर क्या लिख सकता हूं, ये अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, ए बी प्लस में A C divided by B C, ठीक है। फिर ये हो जाएगा ए बी प्लस में B C divided by A C, और ये हो जाएगा ए सी प्लस में B C divided by A B, ये भी ए पी में है भाई, ये तो होगा ही होगा। अब मैं इसमें प्लस वन कर देता हूं हर टर्म में, और प्लस वन करने के बाद भी ये एपी में रहेगा। सर कैसे? अगर तीन टर्म्स एपी में है और प्लस वन करने पर थ्री, यहां प्लस वन करने पर फाइव और यहां पे सेवन, वो भी तो एपी बनाएंगे। तो प्लस वन करने से क्या होगा, एलसीएम अगर मैं लूंगा तो ये बीसी बन जाएगा और ऊपर बनेगा ए बी प्लस में ए सी प्लस में बी सी, ठीक है। सिमिलरली यहां पे भी एलसीएम ए सी आएगा, ये बनेगा A B plus B C plus में ए सी। फिर यहां पे भी अगर आप देखोगे एलसीएम आएगा ए बी, वो भी हो जाएगा A C plus B C plus A B, ये भी तो ए पी बनाएंगे।
अब ये अगर एपी में है ना तो ये चीज तीनों में सेम है, तो मैं डिवाइड कर दूंगा तो एपी में रहेगा। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या कर रहा हूं, डिवाइड कर रहा हूं हर एक टर्म में, divide by A B plus B C plus A C. Sir कैसे भाई, अगर मान लीजिए ये तीनों टर्म एपी में है और मैं इनको मल्टीप्लाई या एडिशन की बजाय डिवाइड करता हूं मान लीजिए टू से, तो वन टू और थ्री, तो रिजल्टेंट जो सीक्वेंस है वो भी तो एपी है। तो ये बना वन बाई बी सी, ठीक है, वन बाई ए सी और ये वन बाई ए बी, ये जो आया ये भी एपी में है। करेक्ट वही बात। अब मैं क्या करता हूं, क्योंकि मुझे तो ए बी सी चाहिए ना, अब मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं हर एक टर्म को किससे, ए बी सी से। इसको ए बी सी से मल्टीप्लाई करूंगा ना तो बी सी से बी सी कैंसिल हो जाएगा, यानी कि A B C upon B C आएगा, ये A B C upon A C आएगा और ये A B C upon A B आएगा। तो ये मैं कैंसिल करके दिखाता हूं क्या कर रहा हूं। इस बी सी को इससे करा तो ए बचा, ये रिजल्टेंट ए आया, ये जो ए सी है इसे करा तो बी आया और ये ए बी, यानी कि ये भी ए पी में होगा। आपको नहीं लगता यही तो प्रूव करना था, प्रूव करो A B C are in A P. तो दैट्स ऑल, आप लिख दो हेंस प्रूव्ड। चलिए with this this video is over, thank you very much. Next video में नेक्स्ट क्वेश्चंस करते हैं।